नमस्कार, मैं हूँ प्रियंका राजपूत। आप देख रहे हैं किसान आंदोलन की बात। कृषि कानून का कर रहे लगातार विरोध तिरपनवें दिन भी जारी रहा। किसान आंदोलन की दसवीं दौर की बैठक में भी नहीं निकल पाया कोई उपाय। कही जेवर क्षेत्र के किसानों ने अपने मन की बात Prime News 24 के जेवर के ग्राउंड रिपोर्ट समीर खान से। आइए देखते हैं जेवर की ग्राउंड रिपोर्ट।
नमस्कार, फिर एक बार आपके साथ मैं हूँ समीर खान। इस वक्त हम सीधे मौजूद हैं जेवर क्षेत्र के किसानों के बीच में। लगातार सरकार और किसान के बीच में जो बैठक हो रही है, दसवीं बार की जो बैठक हुई थी कल, फिर एक बार सरकार ने किसानों की बैठक और किसानों को बात को फेल कर दिया है। हालात की जो कल बैठक हुई थी किसान सरकार के बीच, वो दसवीं दौर की बैठक हुई थी, लेकिन अभी तक सरकार ने किसानों के लिए कोई भी समाधान नहीं निकाला है। हालात की अब सवाल ये कि ठंड भी कड़ाके की पड़ रही है, लेकिन सरकार है कि किसानों की कोई भी बात को गंभीरता से नहीं ले रही है। इस वक्त मैं जेवर क्षेत्र के सभी किसानों से पूछने के लिए, उनकी राय लेने के लिए आया हूं, क्योंकि भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपनी मन की बात करते हैं। आज मैं किसानों की मन की बात सुनूंगा कि आखिर उनकी मन की क्या बात है। लगातार जिस तरीके से किसानों का, किसानों के साथ ये व्यवहार किया जा रहा है, वो कहीं ना कहीं एक बड़ी एक पॉलिटिक्स के हिसाब से पॉलिटिक्स किया गया है। यहाँ पर कुछ किसान हैं, उनसे जाने की आखिर ये वो किसान हैं कि किसी किसी अथवा कारण की वजह से ये वहाँ पर बॉर्डरों पर नहीं गए हैं, जहाँ पर और किसान हैं। हालात की गए तो हैं, लेकिन कुछ समस्याओं के लिए यहाँ पर आ चुके हैं और इसीलिए मैं यहाँ पर जानने के लिए आया हूँ कि किसानों की मन की क्या बात है। सर, सरकार और किसान के बीच में लगातार दसवीं दौर की बैठक हो चुकी है, अब तक कोई समाधान नहीं निकल कर आया है। क्या लगता है कि सरकार किसानों की बात को गंभीरता से क्यों नहीं ले पा रही है?
सरकार की नीयत और नीति दोनों खराब है।
हम्म।
ये सरकार बहकाने का काम कर रही है, किसानों को ठगने का काम कर रही है।
हम्म।
और ये सरकार दिमाग से निकाल दे इस बात को कि किसान बिना अपना हक लिए यहाँ से वापस हो जाएंगे। वापस नहीं होंगे। तैयारी चल रही है। छब्बीस तारीख में हम परेड में शामिल होंगे, अपने ट्रैक्टरों को लेके, अपने बुजुर्गों को लेके, महिलाओं को लेके, बच्चों को लेके छब्बीस तारीख की परेड में शामिल होंगे। और उसके बाद में देखेंगे ये क्या करती है। अब उन्नीस तारीख रख दी है सरकार ने, तारीख पे तारीख धरी जा रही है, तारीख पे तारीख धरी जा रही है, धर दो, उससे कोई लेना देना नहीं है। इतना निकम्मा आदमी, इतना झूठा आदमी संसार में शायद कोई नहीं होगा जितना हमारा प्रधानमंत्री है। इसने सारी सीमा पार कर दी है। जिसके लिए कानून बना रही है उसको ही पसंद नहीं है वो कानून, तो कानून का क्या मतलब होता है? उसको खत्म करे उस कानून को। बीसों लाख आदमी दिल्ली के बॉर्डर पर पड़ा है, हर किसान घर भी बैठा आंदोलित है, हर चिंतित है, विचाराधीन है, उसके बाद भी नहीं ले रही है किसान। ऐसा नहीं, ये वापस लेगी और वापस ना लेगी तो किसान भी वापस ना जाएगा।
हम भी वहाँ पहुँच रहे हैं, उसकी कोई बात नहीं। आए हैं, किसी काम से आए हैं, छब्बीस तारीख की तैयारी में आए हैं, छब्बीस तारीख की तैयारी किस तरह से करी जाए, कैसे कैसे करी जाए, हम अपने किसान भाइयों से चर्चा कर रहे हैं उस बात की और हम पहुँच रहे हैं वहीं। ऐसा कुछ नहीं है कि जो हम हट जाएं वहाँ से, हटने वाले भी नहीं है। सरकार अपनी ताकत आजमा के देख ले, जितनी ताकत आजमाई जाए सरकार ने।
सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को फटकार लगाई है कि अब तक क्यों नहीं किसानों का समाधान किया गया है, उसके बावजूद भी सरकार नहीं सुन पा रही है।
सुप्रीम कोर्ट ने किसानों को बेवकूफ़ बनाया है। वो चार आदमी जो कमेटी में करें, उन्होंने पहले ही समर्थन किया है, उन्होंने भी ये कानून बनवाए, उन्हीं को कमेटी बना रही है। तो क्या मान लें हम सुप्रीम कोर्ट की बात को उसको? सुप्रीम कोर्ट किसानों को गुमराह करने का काम ना करे, हम सम्मान करते हैं सुप्रीम कोर्ट का। इसका मतलब ये नहीं है कि मतलब किसानों को गुमराह करे और सरकार का काम करे सुप्रीम कोर्ट। जो जो लोग सुप्रीम कोर्ट, जो लोग इस कानून को बनाने में जो लोग पहले से ही समर्थन कर चुके हैं, मतलब उन लोगों की कमेटी बना रही सुप्रीम कोर्ट। तो क्या होता है, हम उस कमेटी की किसी कीमत पर नहीं मानेंगे और हम अपनी लड़ाई बराबर रखेंगे और देखेंगे।
अन्नदाता के साथ ये व्यवहार क्यों? वो अन्नदाता देश का जो पूरे देश का पेट भरता है, अपनी कड़ी मेहनत के बाद रात और दिन कड़ाके की ठंड, वो तपतपाती धूप में भी अपनी मेहनत करके वो देश के पूरे का पेट भरता है। लेकिन अब देश की वो स्थिति आ गई है कि आपको बता देते बावन दिन हो चुके हैं किसान आंदोलन को। किसान अपनी मांग को लेकर दिल्ली की सीमाओं पर हैं। किस लिए? क्योंकि कृषि कानून के लिए, क्योंकि कृषि कानून से किसानों को आ, किस, कोई भी फायदा नहीं है। जिस का, जिस कानून से किसानों को फायदा नहीं है तो सरकार जबरदस्ती फिर ये कानून किसके लिए ला रही है? यहाँ पर जानेंगे कि लगातार इधर आइए।
हवलदार से पूछो।
हम्म, जी बाबा, जिस किसान कृषि कानून से सहमत नहीं है तो सरकार जबरदस्ती कानून को लाना क्यों चाहती है?
इस कृषि प्रधान देश में अनदेखी हुई किसान की बर्बादी में बदल गई आज़ादी हिंदुस्तान की।
जी। हम्म।
जब जिस कमेटी से
हाँ।
कोई संबंध नहीं, कोई मतलब नहीं हो, जो कोर्ट से मिली हुई है और वही कमेटी सामने रख दे लाएगा, वही फैसला करेगी। क्या फैसला करेगी वो किसान के हित में? वो बिल्कुल नहीं कर सकती है। ये सब मिले हुए हैं आपस में और किसान अपनी जब तक मांग ना उनकी पूरी होगी जब तक वापस नहीं होंगे, चाहे वहाँ कुछ भी हो जाइए। और 26 जनवरी में पूरा किसान चारों तरफ से चल दिया है और वहाँ पहुँचने वाला है और पहुँचेगा। और ट्रैक्टरों की बराबर में परेड जवानों के साथ में 26 जनवरी में निकलेगी, ऐसा कोई नहीं रोक सकता।
तो देखा आपने किसानों की मन की बात। किसान अभी भी जो प्रधानमंत्री जो जबरदस्ती कानून को एग्जिस्ट कराना चाहते हैं वो कहीं ना कहीं एक विलित किया गया है। लेकिन यहाँ पर और भी किसान उनसे जानेंगे कि आखिर इधर आइए। हाँ चलिए कट कर कट कर कट कर। सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरीके से किसानों के आंदोलन में जो बात की थी, ये कही थी कि किसान आंदोलन में महिला और बच्चे बुजुर्ग लोग शामिल नहीं हो पाएंगे। आखिर सुप्रीम कोर्ट का भी कहना यही है कि किसान आंदोलन आसानी से ख़त्म हो जाए, लेकिन किसान आसानी से सरकार की बहकावे में नहीं आने देंगे। और यहाँ पर बुजुर्ग लोग हैं, बाबा आप क्या कहना चाहोगे कि सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि बड़े बूढ़े जो बुजुर्ग लोग हैं वो किसान आंदोलन में शामिल नहीं हो पाएंगे, क्या किस वजह से कह रहे हैं?
ये इतनी ना जाने हम है का और हम सब शामिल होंगे और है का दिल्ली पहुँच।
हाँ हाँ
शामिल सभी होंगे जब तक ये तीनों कानून वापस सरकार नहीं ले लेगी।
हाँ हाँ।
मैं।
अच्छा, यहाँ पर नौजवान हैं, उनसे जानेंगे, आखिर नौजवान हैं उनसे भी जानेंगे कि आखिर क्यों, कब तक ये घमासान चलता रहेगा, उनके जरिए यहाँ पर चलता रहेगा। और ये आपको क्या लगता है कि कृषि कानून को सरकार इतनी आसानी से नहीं ले पाएगी?
आगे दे दो आगे। मैं बोला वो।
हम्म
हाँ यार जानकारी।
किसान सरकार की नीतियों को समझ गया है और किसान अब बहुत समझदार हो गया है।
हाँ। हम्म।
किसान वहाँ तक तब तक नहीं हटेगा जब तक किसान की बात नहीं मानी जाएगी। जो सरकार ने ये जो तीनों काले कानून बनाए हैं ना, ये सब किसानों की समझ में आ गए हैं।
हाँ।
ये किसान हित में नहीं है।
हम्म
अगर किसान हित में होते ये तीनों काले कानून तो किसान कोई बावड़ा थोड़े है जो वहाँ दिल्ली में पड़ा है सड़क पे, क्यों पड़ा है बताओ?
बिल्कुल।
इसीलिए तो पड़ा है कि ये तीनों काले कानून किसान के हित में नहीं बने। अगर किसान हित में होते तो क्यों पड़े रहते वहाँ डेढ़ महीना है गए, डेढ़ महीना ज़्यादा है गए। किसान वहाँ से तब तक नहीं हटने वाले जब तक सरकार इन तीनों काले कानूनों को वापस नहीं लेगी। ये किसानों का अटल फैसला है। और 26 जनवरी को पता चल जाएगी कि वहाँ किसानों का ट्रैक्टरों सहित कितने बड़ा जमावड़ा जाने वाला है। पूरे क्षेत्र के, पूरे दिल्ली के आसपास के क्षेत्रों को सबको पता चल गया है कि 26 जनवरी को क्या होने वाला है।
हम्म हम्म
अब यहाँ से इतना बड़ा जमावड़ा जाने वाला है दिल्ली के 26 जनवरी को दिल्ली को ये पता चल जाएगी कि यहाँ क्या होने वाला है। यहाँ किसानों की भरपूर तैयारी है पूरे तरीका से, दल बल से और ट्रैक्टरों से, आदमियों से। तब तक वहाँ से वापस नहीं होने वाले हैं जब तक हमारी मांग वहाँ पूरी नहीं हो जाएगी।
क्या जो देश की रक्षा करते जो जवान हैं, आपके भाई हैं, किसान का ही बेटा जवान है जो देश की रक्षा करता है, क्या उम्मीद है कि आखिर जिस तरीके से 26 तारीख को किसान परेड निकालेंगे, सरकार आपके भाइयों को, जवानों को आगे करेगी?
जवान भी हमारे साथ ही हैं, जवान का हमें पूरा सहयोग है।
हम्म हम्म
जवानों का ही तो टैंक हमारे बराबर चलेगा।
बिल्कुल।
एक ट्रैक्टर किसान का होगा, एक ट्रैक्टर हमारे जवान का, वो टैंक एक जवान का होगा।
हम्म हम्म
तब देखना कि जवान हमारे साथ हैं और किसके साथ हैं।
हम्म आप कुछ कह रहे थे बाबा? हाँ।
मैं ये कह रहा हूँ कि महाभारत तो देखी होगी तुमने।
हम्म। हम्म।
जब अर्जुन को मोह हुआ था कि हम चाचा ताऊ उनते दादा दादा उनते कैसे लड़ूँगा, कृष्ण ने क्या दिया? मतलब गीता का उपदेश क्या था कि तुम अपने फ़र्ज़ को निभाओ, वो अपने फ़र्ज़ को निभाओ। हमारा उन भाइयों से कहना भी यही है कि वो अपना फ़र्ज़ निभावें, जहाँ से उनकी रोजी रोटी चली है उसे करें। हम वो करेंगे जो हमें करना है, हम पीछे हटने वाले नहीं है। बिल्कुल भी उनसे ये नहीं है हमारी कि तुम हमारा साथ दो। हालाँकि मिलिट्री भाइयों का सबका समर्थन है हमारे साथ, मीडिया का सबका समर्थन है, सबरे वकीलों का समर्थन है हमारे साथ, बुद्धिजीवी सब हमारे साथ आ गए हैं। लेकिन फिर भी हम उनसे ये कह रहे हैं कि भैया तुम अपना फ़र्ज़ निभाओ, उधर लो।
तो देखा जिस तरीके से आपको मैं बता देता हूँ, और भी लोग हैं यहाँ से जानेंगे कि आखिर
या के लिया के तो
आपको क्या लगता है सर कि सरकार इस कानून को इतनी आसानी से नहीं ले पाएगी, क्योंकि बावन दिन हो चुके हैं दिल्ली की सीमाओं पर इतनी ठंड कड़ाके की वहाँ पर किसान पड़े हैं। अब तक 121 लोगों की किसानों की मौत भी हो चुकी है, किसान शहीद भी हो चुके हैं, लेकिन सरकार है कि किसी भी बात को गंभीरता से नहीं ले रही है। आखिर क्यों उन किसानों का दर्द नहीं समझ पा रही है सरकार?
दर्द समझना पड़ेगा, बिना दर्द समझे काम नहीं चलेगा।
हाँ।
किसान पूरी तैयारी पे है और ये किसान को बांटने का काम कर रहे हैं कि महिला नहीं रहेंगी, बुजुर्ग नहीं रहेंगे, बच्चे नहीं रहेंगे, कौन रहेगा?
हम्म। हम्म।
जो संपत्ति बुजुर्गों की है, संपत्ति का मालिक ही नहीं रहेगा तो फिर कौन रहेगा वहाँ?
हम्म।
क्या उद्देश्य है इस बात का कोर्ट का कि बुजुर्ग नहीं रहेंगे? क्या दिक्कत है कोर्ट को बुजुर्गों से? बुजुर्ग हमारी तो हैं, संपत्ति हमारी तो है, बुजुर्ग नहीं रहेंगे, क्या लेना देना इस बात का कोर्ट का?
हम्म। हम्म। जी।
जो हमारे पचपन साठ जो शहीद हुए किसान, उन पर तो कोर्ट ने कुछ नहीं कहा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
अब कोर्ट को क्या चिंता हो रही है? कोर्ट को अब क्या चिंता हो रही है? जो भी कमेटी बनाई है उसमें भी वो लोग हैं जो पहले समर्थन में से, जो पहले से समर्थन में थे लोग, वही कमेटी में अब। जिसका जमीर जाग गया उसने इस्तीफा दे दिया। मैं तो कहूंगा कि इनको भी इस्तीफा दे देना चाहिए।
हम्म।
किसानों के एक्सपर्ट इस कमेटी में बैठाने चाहिए इन लोगों को।
हम्म।
भाई जो खेती करता है वही तो एक्सपर्ट है, उसको रखना चाहिए कमेटी में।
सरकार क्या छुपा रही है? क्या कुछ छुपा रही है कि इस कृषि कानून को इतनी आसानी से, मतलब इतनी सब कुछ हो जाने के बावजूद भी और कृषि कानून को वापस नहीं ले रही है, क्योंकि कहते हैं कि अगर किसी को कोई भी रिस्क करता है तो उसे आसानी से नहीं ले पाता।
सारा
फिर क्या छुपा रही है सरकार?
सरकार ये छुपा रही है जो पूंजीपतियों से जो पैक्ट हो गया है, वो पैक्ट जो हो गया है उस चीज़ को अनदेखा करना चाह रही है, लेकिन इनको ये पता नहीं है जो गाने वाला होता है उससे कई गुना ज़्यादा समझदार जनता होती है, जो कमी निकालती है किसी ने ठीक किया है गलत किया है।
हम्म वही। हम्म हम्म हम्म।
पूरा देश सुन रहा है इसको, पूरा देश देख रहा है, हर किसान जागृत है आज, बिल्कुल भी बहकावे में ना रहे इस बात के में, पूरी तैयारी है हमारी, उसकी चिंता मत करो।
तो देखा आपने, सरकार किसानों को गुमराह करने की कोशिश कर रही है, उन्हें बच्चों की तरह बहलाने की कोशिश कर रही है, लेकिन किसान सरकार के बहकावे में नहीं आने हैं। किसान जो हैं अपनी 26 जनवरी को परेड निकालेंगे और अपनी मांगों पर लगातार डटे रहेंगे। अब सवाल यह है कि आखिर कब तक, आज बानवा बावन दिन हो चुके हैं किसान आंदोलन को, आखिर कब तक चलता रहेगा? हर भारत पूछता है, पूछता है भारत, लेकिन आज किसानों की मन की बात आपको दिखाई। Prime News24 के लिए समीर खान।